मुजफ्फरपुर शहर के छोटी सरैयागंज स्थित नवयुवक समिति के सभागार में मंगलवार को नागरिक मोर्चा व श्री नवयुवक समिति ट्रस्ट के संयुक्त तत्वावधान में विश्व के महान संत भारत रत्न आचार्य संत विनोबा भावे की चालीसवीं पुण्यतिथि मनाई गई। इस दौरान समाज सेवियों ने महान विभूति के चित्र पर पुष्प अर्पित कर भावभीनी श्रद्धांजलि दी। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता वरिष्ठ समाज सेवी ओम प्रकाश गुप्ता ने की। कार्यक्रम का संचालन संस्थापक महासचिव मोहन प्रसाद सिन्हा व धन्यवाद ज्ञापन रणवीर अभिमन्यु ने किया। वहीं दो मिनट का मौन रखकर ईश्वर को से उनकी शांता वहीं दो मिनट का मौन रखकर ईश्वर से उनकी आत्मा की शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना की गई। समाज सेवी ओम प्रकाश गुप्ता ने कहा कि राष्ट्र विनोबा भावे के योगदान को कभी भुला नहीं सकता। उन्होंने भारत ही नहीं बल्कि समूचे विश्व में अहिंसक और शोषण मुक्त समाज व्यवस्था का सपना दिखा और इसे साकार करने के लिए जय जगत का नारा दिया। वो राष्ट्र और समाज के लिए समर्पित थे। वो एक सच्चे समाज सुधारक, स्वतंत्रता सेनानी, सामाजिक कार्यकर्ता, गांधीवादी, राष्ट्रीय शिक्षक, महात्मा गांधी के आध्यात्मिक उत्तराधिकारी थे। साथ ही उन्होंने गौहत्या के खिलाफ सत्याग्रह किया। स्वतंत्रता आंदोलन से लेकर भूदान आंदोलन में उनका महत्वपूर्ण योगदान था। लाखों एकड़ भूमि भूदान में जो उन्हें मिली, आज बिहार में भूमाफियाओं के कब्जे में है। भूमिहीनों को उस जमीन का दिलाना ही विनोबा भावे जी के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि होगी। 15 नवंबर उन्नीस सौ बयासी को विनोबा भावे ने अंतिम सांस ली। इस दौरान गणमान्य लोगों ने विनोबा भावे के चित्र पर पुष्पांजलि अर्पित की। इस अवसर पर स्वतंत्रता सेनानी महेंद्र प्रसाद श्रीवास्तव, आशीष प्रगति इंडिया ट्रस्ट के मैनेजिंग डायरेक्टर अरुण कुमार, उमाशंकर पासवान, रिंकू कुमार, मुन्नी चौधरी, आशा सिन्हा, वीना सिंह, राजकुमार, आलोक कुमार, अभिषेक, राणा देवी दयाल, अजय कुमार, मनीष कुमार सिंह, राजा झा, सच्चिदानंद तिवारी, गौरीशंकर राय समेत कई गणमान्य लोग उपस्थित।
विश्व के महान संत, भारत ही नहीं दुनिया में जिनका नाम है, एक चिंतक, एक विचारक, समाज सुधारक, स्वतंत्रता सेनानी, लेखक, पत्रकार, भारत रत्न से सम्मानित महान गांधीवादी और सबसे महत्वपूर्ण बात रही कि संत विनोबा भावे आजीवन गौ हत्या पर प्रतिबंध लगाने के लिए सत्याग्रह करते रहे। पंडित जवाहरलाल नेहरू जब प्रधानमंत्री बने और जनता पार्टी की सरकार के प्रधानमंत्री भाई मोरारजी देसाई बने, उस समय तक जब तक जीवित रहे वे गौ सेवा के लिए और गौ हत्या पर प्रतिबंध लगाने के लिए सरकार सरकार को बाध्य करते रहे। और आजीवन मैं समझता हूं कि वर्ष में शायद छह महीना ही भोजन करते थे, छह महीना सत्याग्रह में रहते थे। और सबसे उनका प्रिय चीज था बकरी का दूध, बकरी का दूध का ही सेवन करते थे।
लेटेस्ट खबरों के लिए देखते रहिए MUZ NEWS और ताज़ा अपडेट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।